आज Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर अपने सभी गणित, रसायन विज्ञान, भौतिक विज्ञान और जीव विज्ञान के डाउट्स का करो सफाया। बस प्रश्न की फोटो खींचो, एक ही प्रश्न को क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। अभी डाउनलोड करें।
प्रश्न है, किस ग्रंथि का स्राव शुक्राणुओं को पोषित करता है? विकल्प एक सेमाइनल वेसिकल, दो पेरिनियल ग्रंथि, तीन पौरुष ग्रंथि और चार दोनों बी तथा सी। तो ये जो हमारे नर मनुष्य होते हैं, नर मनुष्य और इनके जो उनके जो प्रजनन तंत्र होते हैं नर मनुष्य के, इन प्रजनन तंत्रों में हम देखते हैं क्या? हम देखते हैं जो मुख्य प्रजनन अंग होते हैं उनको हम कहते हैं वृक्षण। और ये जो वृक्षण होते हैं ये एक जोड़ी पाए जाते हैं। ये जो मनुष्य में वृक्षण होते हैं ये बनाते हैं शुक्राणु। शुक्राणु जो कि इनका युग्मक होते हैं या हम कहें कि नर युग्मक होते हैं मनुष्य में या किसी भी और दूसरे जंतु में, ये नर युग्मक होते हैं, शुक्राणु नर युग्मक होते हैं। अब ये जो शुक्राणु बनते हैं ये छोटी-छोटी कोशाएं होती हैं या हम कहें कोशिकाएं होती हैं। इन शुक्राणु, ये जो शुक्राणु हैं जब ये प्रजनन तंत्र से होकर गुजरते हैं तो वहां उन्हें मिलती हैं कौन? तीन ग्रंथियां। तो उनको मिलती हैं तीन ग्रंथियां। तीन ग्रंथियों में पहली होती है जिसे हम कहते हैं सेमाइनल वेसिकल। तो उसे हम क्या बोलते हैं? हम बोलते हैं सेमाइनल वेसिकल। दूसरी जो ग्रंथि होती है यहाँ पर उसे हम बोलते हैं प्रोस्टेट ग्रंथि। और जो तीसरी ग्रंथि होती है उसे हम बोलते हैं बल्बो यूरिथ्रल ग्रंथि। तो बल्बो यूरिथ्रल ग्रंथि, ये आपकी तीन ग्रंथियां पाई जाती हैं नर प्रजनन तंत्र में। अब ये जो सेमाइनल वेसिकल होता है ये आपका कुछ दूध के सदृश तरल पदार्थ निकालता है। तो ये होता है जो दूध जैसा तरल पदार्थ निकालता है और ये जो तरल होता है ये क्या करता है, ये शुक्राणुओं के साथ मिल जाता है और मिलने के बाद ये दूध जैसा तरल पदार्थ इन शुक्राणु को पोषण देता है। तो ये क्या करता है, ये शुक्राणु को पोषण देता है। उसके बाद यहाँ पर जो हमारी दूसरी ग्रंथि है जिसे हम प्रोस्टेट ग्रंथि कहते हैं, ये भी कुछ तरल पदार्थ निकालते हैं और ये जो तरल पदार्थ होते हैं ये, ये कुछ अल्कलाइन पदार्थ होते हैं। ये तरल पदार्थ जो होते हैं ये अल्कलाइन पदार्थ होते हैं और ये जो अल्कलाइन पदार्थ होते हैं ये क्या करते हैं, मूत्र की जो एसिडिटी है या मूत्र की अम्लता है उसको कम करते हैं। तो ये क्या करते हैं, ये मूत्र की अम्लता को कम करते हैं।
या मूत्र की अम्लता को खत्म कर देते हैं। तो मूत्र की अम्लता को खत्म करने का कार्य कौन करता है? ये जो प्रोस्टेट ग्रंथि के स्रावण होते हैं वह करते हैं। और तीसरी है बल्बोयूरिथ्रल ग्रंथि। तो ये क्या करती है? ये जो हमारा प्रजनन तंत्र होता है उसको क्या करती है? उसको लुब्रिकेट करती है, प्रजनन तंत्र को चिकना करती है। चिकना इस कारण करती है ताकि जो शुक्राणु है वह आसानी से यहाँ से निकल जाए, तो चिकना करती है प्रजनन तंत्र को। और इन तीन ग्रंथियों के जो स्रावण होते हैं और जो शुक्राणु होते हैं, उन तीनों को, उन चारों को मिलाकर या उनके मिश्रण को हम कहते हैं क्या? हम कहते हैं सीमेन। तो यहाँ पर आपके शुक्राणुओं को पोषण देने का कार्य सेमाइनल वेसिकल ग्रंथि के स्रावण कर रहे हैं। दूसरा आपका विकल्प है पेरिनियल ग्रंथि। तो पेरिनियल ग्रंथि पाई जाती है एनस में या फिर जो मादा होती है उनकी बर्थोलिन ग्रंथि पाई जाती है। तो ये नर में नहीं पाई जाने वाली ग्रंथि है, अतः ये हमारा गलत विकल्प होगा। पौरुष ग्रंथि इस तरह की कोई भी ग्रंथि नहीं होती, तो ये भी हमारा गलत विकल्प होगा। और क्योंकि विकल्प चार कह रहा है दोनों बी और सी और दोनों बी सी गलत है, तो ये भी हमारा गलत विकल्प ही होगा। अतः सेमाइनल वेसिकल पहला विकल्प हमारे प्रश्न का सही उत्तर है। आशा करते हैं आपको उत्तर समझ में आया होगा। धन्यवाद।
कक्षा छठी से बारहवीं से लेकर NEET I I T JEE वो एडवांस के लेवल तक एक करोड़ से ज्यादा छात्रों का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp करें अपने सारे डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।